नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Study with अच्पि स्वामी पर जहां पर आपको हर दिन के संपात किये पेज का डिक्टेशन समय पर उपलब्द करवाय चाता है दोस्तो, आज का यह डिक्टेशन 80 सब्द प्रती मिनिट रहेगा जो स्टार्ट होगा 5 सेकिन बाद स्टार्ट उत्तर प्रदेश के बदायू जीले में बलातकार और अत्या की जेसी जगन्य उम्र घटना की खबर आई है उससे एक बार फिर यही साबित हुआ है कि सरकार और प्रसासन की व्यवस्था अपरादों पर काबू पाने में नाकाम है गौर तलब है कि बदायू के उगेती थाना चेत्र में रविवार की साम पचास वर्ष की एक महिला गाम के मंदिर में पूजा करने गई और जब काफी देर तक नहीं लोटी तो घर के लोग परिशान हो गए बाद में रात साड़े ग्यारह बजे मंदिर का पूजारी अन्य दो लोगों के साथ बूरी तरह गायल अवस्था में उस महिला को घर के पास फैंक कर भाग गया उसके सरीर से खून बहर रहा था और आखिर उसकी मौट हो गई शिर्प इतने पर ही पुलिस को तुरंत सक्रिय होकर मामले की तफ्तीज करनी चाहिये थी लेकिन लापरवाही का अंदाजा इससे लगाया जा सकता है की रात में ही परिजनों की सिकायत के बाद भी पुलिस अगले दिन पहुची और पहले रिपोर्ट दर्ज नहीं की हालांकी पोस्ट मार्टम रिपोर्ट में भी महीला से सामूहिक बलातकार और जगन्य तरीके से उसकी हत्या के सुरुवाती आरोपों की पुष्टी हुई रिपोर्ट के मुताबिक उसके नीजी अंग बूरी तरह गायल थे लोहे की छड़ से कहरी चोट पहुचाई गई थी और उसका एक पेर तोड़ दिया गया था जाहिर है पोस्ट मार्टम रिपोर्ट पुलिस के लिए है सुविधा जनक है और इसकी बाद महज चेहरा बचाने के लिए प्रात्मिकी दर्ज की गई और बुद्वार को दो आरोपियों को गिरफतार किया गया जबकि मुख्य अभियुक्त मंदिर का पुजारी फरार हो गया और वीडियो बना कर सब को गुमराह करने की कोशिस में लगा था सवाल है जब पीडित महीला की इस्थिती और फिर मोत के बाद प्रथम दरश्टिया ही घटना की तस्वीर साफ लग रही थी कि उसके साथ क्या हुआ होगा तब पुलिस ने आखिर किन वजहों से मुख्य आरोपी की बात को सही मान कर चलती रही और मामले को हादसे का रूप देने की कोशिस करती रही जब पोस्ट मार्टम में बलाकार और उसके बाद बरबरता के तथे सामने आए और मामले ने तूल पकड लिया तब जाकर संबंदित पुलिस कर्मियों और थाना प्रभारी को निलंबित करने की बात कही गई लेकिन क्या यह सच नहीं है कि पुलिस के इस तरह के रवईय की वजय से भी एसी गटनाओं की जमीन बनती है और अपरादी मानसिक्ता वाले लोग जगन्य अपराद करने से भी नहीं ही चकते यह कोई अकेला मामला नहीं है जिसमें पुलिस ने लापरवाही दिखाई या फिर तुरंत सक्रिय होकर मामले में जरूरी कारवाई करने के बजाए आरोपियों के गुमराह करने वाले बयानों को ही जांच का आधार मानती रही कुछ समय पहले हाथरस मामले में भी सरकार और पुलिस महकमे का जो रवईया सामने आया था वह आरोपियों के बजाई सामूहिक बलाकार और जगन्य हत्या की सिकार यूती और उसके परिवार को ही कठ गरे में खड़ा कर रहा था जबकि बाद में CBI ने जांच पड़ताल के बाद पीड़ित पक्स के आरोपों को सही माना पुलिस और प्रसासन की लापरवाही की वजह से अपराधियों के बढ़ते होसले एसे राज्य की तस्वीर बनते जा रहे हैं जिसे अपराध से मुक्त करने का दावा बढ़ चड़ कर किया जाता है महिलाओं की सुरक्ष्या और सम्मान की दुहाई देकर बहुतेरे नियम कानून लागू किये जा रहे हैं मगर जमीनी हकीकत यह है कि दिनों दिन उत्तर प्रदेश में महिलाओं का जीवन एसुरक्षित और दुसकर होता जा रहा है समाज के सत्तर पर हाल यह हो चुकी है कि मंदिर जेसी जिस जगह को महिला ने सबसे सुरक्षित जगह माना होगा वहां भी उसके खिलाब एसा जगन्य अपराद हुआ है उससे जीने का हक तक छीन लिया गया उत्तर प्रदेश में सब कुछ ठीक करने के आस्वासन और दावे का क्या यही मतलब होता है समाज